जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूँगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें। चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है, वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी संगत जी, मेरा नाम सीमा है और मैं मुंबई से हूँ। सत्संग की शुरुआत मैं गुरुजी के मंत्र से करना चाहती हूँ। ओम नमः Shivaay, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः Shivaay, मेरे गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं, किसी का भी हाथ पकड़ लेते हैं। अगर अपनी मेहर अगर किसी के ऊपर करते हैं, अगर उसका हाथ पकड़ा है गुरुजी ने तो कभी भी मझधार में नहीं छोड़ते। मैंने तो जब जब गुरुजी से कुछ भी कभी भी प्रॉब्लम आई है, मैंने कभी भी गुरुजी के आगे, उनके स्वरूप के आगे मैंने मांगा, गुरुजी ऐसा हो गया, वैसा हो गया, अब ये ठीक कर दो, वो हमेशा गुरुजी ने सुना है मेरा। बहुत बहुत अच्छे हैं गुरुजी। जब से मेरे लाइफ में गुरुजी का मतलब गुरुजी का मैंने मानना, गुरुजी ने हाथ पकड़ा है मेरा, तब से पॉजिटिविटी आई है मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा। ऐसी मैं जैसे वॉक कर रही थी, एक बार वॉक कर रही थी मैं, तो मैं ऐसी सोच रही थी कि गुरुजी सब बोलते हैं सत्संग में, बहुत सत्संग सुनती थी मैं कि ऐसे गुलाबों की खुशबू आती है, बहुत सारी फ्रेगरेंस आती है बड़ी अच्छी। तो मैं ऐसे ही सुनते चलते चलते मैं वॉक करते हुए ना गुरुजी के भजन सुन रही थी, शब्द उनके। तो एकदम से मैंने सोचा, मैं कहा गुरुजी आपकी सबको आती है फ्रेगरेंस, मुझे तो आई नहीं।
आप मानोगे नहीं संगत जी, थोड़ी देर में ही वॉक करते जैसे मैं आगे गई, इतनी अच्छी फ्रेगरेंस आई है मुझे। मतलब मैं ऐसे रुक के ऐसे देखने लगी चारों तरफ, मुझे लगा पता नहीं कहाँ से आ रही, शायद यहाँ पे कोई बुके लेके कोई तो नहीं निकल रहा है या कोई फूलों मतलब फ्लावर्स का कोई प्लांट्स वगैरह है या कुछ, बट कुछ भी नहीं था, अंधेरा भी था और कोई भी नहीं था। इतनी अच्छी मुझे फ्रेगरेंस आई। जय गुरु जी। मतलब उन्होंने तुरंत मुझे अपनी प्रेजेंस, अपनी एग्जिस्टेंस दिखाई। बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु पा, बहुत बहुत शुक्राना। ऐसे ही एक दिन मैं मैं मेरी फैमिली के साथ इमाजिका गई थी, तो वहाँ पर मैं और बेटा एंटर कर रहे थे पहले। तो बेटे बेटा भी बहुत मानता है गुरुजी को मेरा। तो जैसे ही हम एंटर करें तो एक बटरफ्लाई हमारे आगे से निकली। तो मैं हमेशा कहती रहती थी गुरुजी आप बटरफ्लाई में सबको बटरफ्लाई के रूप में आप दर्शन देते हो, मुझे तो कभी भी नहीं दिया आपने। तो बेटे ने देखा, मैं नहीं देख पाई तब भी। तो बेटे को भी मैंने ये बात बताई हुई थी कि बटरफ्लाई के रूप में आते हैं गुरुजी, दर्शन देते हैं अपने हमारे। मैं नहीं देख पाई और बेटे ने भी मुझे नहीं बोला बिकॉज़ हम ऐसे बढ़ रहे थे, बारिश भी हो रही थी उस दिन। तो किसी एक राइड के लिए हम लोग वेट कर रहे थे, तो क्यों तो नहीं थी, बट वहाँ थोड़े से ऐसे ही मैं और मेरा बेटा खड़े थे। एकदम से मेरे बेटे ने दिखाया कि मम्मा देखो वो बटरफ्लाई वही वाली जो हमें एंट्रेंस में मिली थी। मैंने कहा मैंने तो नहीं देखा एंट्रेंस में। तो बोला नहीं मम्मा हमारे आगे से निकली थी वो, देखो वहाँ बैठी है। आप बिलीव नहीं करो, ऑल द वे वो एंट्रेंस ही इतनी दूर राइट पे वही सेम बटरफ्लाई आके बैठी वहाँ पर नीचे फ्लोर पे। और मतलब ये गुरुजी थे जिन्होंने मुझे मुझे दिखाने के लिए, क्योंकि मैं उस समय नहीं देख पाई थी, मुझे दर्शन देने थे उन्होंने, और वो बैठे रहती थी। मैं मैं बता नहीं सकती वो मेरी क्या फीलिंग थी। Thank you so much Guruji, मैं बहुत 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 दिल से शुक्राना करती हूँ। आप आपने मेरी लाइफ में इतनी पॉजिटिविटी भरी है। मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे सब बहुत मानते हैं आपको। आपका बहुत बहुत आपने मेरी लाइफ में इतने सारे आपने मेरी हर्डल्स आपने क्लियर करे हैं। कभी भी चाहे वो बच्चों की जॉब से रिलेटेड हो या फिर उनका स्टडीज़ हो या हस्बैंड की कुछ जॉब से रिलेटेड हो, आपने हमेशा साथ दिया। हेल्थ से प्रॉब्लम, हेल्थ से रिलेटेड हो, मेरी हेल्थ इतना ज़्यादा पेन था मुझे बैक से लेके नीचे तक साइटिका टाइप का, बट आपकी शरण में आने के बाद वो पेन कहाँ गायब हो गया मुझे पता भी नहीं चला, एकदम मैजिक हो गया। गुरुजी आपने हमेशा बचाया है मुझे और मुझे पता है आप हमेशा मेरा, हमारी फैमिली का मेरा हाथ पकड़े रहोगे और हमेशा हमें सारी मुसीबतों से सबसे हम हमें उबारोगे आप। गुरुजी आपको नहीं पता, मतलब मैं आपको तो पता है मेरा मतलब मैं नहीं आपको बता सकती मैं कितना ज़्यादा, मुझे इतना विश्वास है आपके ऊपर और वो बढ़ता ही जा रहा है दिन पर दिन विश्वास। और मैं बहुत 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 दिल से आपका शुक्राना करती हूँ गुरुजी, आपने हमेशा हमारा साथ दिया है और आगे भी देंगे मुझे पता है।
अपना मैं शुक्राना सत्संग यहीं पे समाप्त करती हूँ और होपफुली मैं आगे फिर से अपना दूसरा शुक्राना सत्संग ज़रूर शेयर करूँगी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरु।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा का। आज मैं अपना चौथा शुक्राना सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। शेयर करने से पहले, शुरू करने से पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी आज मैं पहले से खुद को इतना अच्छा, इतना सक्षम मान रही हूँ। ये सब गुरु जी की कृपा है, गुरु जी का आशीर्वाद है। मेरे प्यारे प्यारे गुरुपा, मेरा सहारा मेरे गुरुपा। आज से कुछ टाइम पहले मेरी सिस्टर पटियाला रहती है, उसका कॉल आया मेरे को रात को कि उसकी लड़की की तबीयत जो अभी साल की भी नहीं है, आ, मेरी बहन जी, उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, उसको हॉस्पिटल लेके गए, एडमिट कराया। बहुत रो रही थी मेरी सिस्टर। मैंने उसको बोला कि मंत्र जाप कर, सब ठीक होगा। फिर अगले दिन मेरे मम्मी, मेरे पापा दोनों उसको मिलने गए, देखने गए। तो मैंने उनके हाथ गुरुजी का स्वरूप जो मैं छतरपुर बड़े मंदिर से लेकर आई थी, वो स्वरूप मैंने अपनी सिस्टर को देने के लिए उनके हाथ भिजवाया। तो जब मेरे मम्मी डैडी वहाँ पहुँचे तो वहाँ पे हॉस्पिटल में जब देखा कि किट्टू की तबीयत बहुत ज़्यादा ही ख़राब थी तो वहाँ गए। फिर वहाँ पे उन्होंने गुरुजी का स्वरूप उसके माथे से लगाया और उबले मंत्र जाप किया, मेरी सिस्टर मंत्र जाप किया उसने। तो उसकी हालत में थोड़ा सुधार तब से आना शुरू हो गया। अगले दिन से नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे मेरी सिस्टर की बेटी ठीक हो गई, टचवुड, मेरे गुरुपा की कृपा, गुरुजी की कृपा से सब ठीक हो गया, घर आ गई। अब वो डेली सुबह मंत्र जाप करती है, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा, आपने बहुत कृपा की है। कुछ टाइम बाद जब मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी, क्योंकि मैं फिज़िकली बिल्कुल ठीक नहीं हूँ, एक्चुअली मुझे स्पाइन की दिक्कत थी, तो मैं बस थोड़ा थोड़ा करके मेरे गुरुपा की कृपा है कि मैं पहले से बहुत बेटर हो गई हूँ।
तो मैं बहुत ज़्यादा ही कुछ डिप्रेशन टाइप में थी तो अचानक से मेरी मम्मी ने बोला कि ऊपर बटरफ्लाई आई है। तो मैंने कहा, गुरुजी, मेरे गुरुजी आए हैं। तो मैं धीरे धीरे मम्मी मुझे पकड़ के ऊपर स्टेयर से, मेरे से स्टेयर चढ़े नहीं जाते, मुझे धीरे धीरे पकड़ के ऊपर लेके गई। मैंने बटरफ्लाई गुरुजी के दर्शन किए, मेरा मन बहुत खुशी मिली मुझे देखकर। फिर वहाँ पे एक कबूतर आया मेरे पास, पैरों के साइड में ही। तो मैंने, मुझे कुछ दिन पहले मैसेज भी आया था कि मैं तुझे दर्शन दूंगा। तो वो जब आए तो मैंने चावल के कुछ दाने थे, मैंने उनको खिलाए, कबूतर ने खाए, मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे। मेरे गुरुपा ने मुझे दर्शन दिए, मुझे ब्लेस किया, बहुत अच्छा लगा। बहुत शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा। उसके कुछ दिन बाद फिर जन्माष्टमी का त्यौहार आया। उससे पहले भी मैसेज आया था कि जन्माष्टमी वाले दिन कृष्ण जी और मैं तुझे ब्लेस करने आएंगे मेरी बेटी। तो मैंने हर साल की तरह मैं जन्माष्टमी में कृष्ण जी का मंदिर सजाती हूँ, तो इस बार भी मैंने बहुत मंदिर अच्छे से सजाया, भोग लगाया, आरती की, सब किया। फिर रात को 12 बजे जब बाहर हमारे घर के पास मंदिर है, वहाँ पे आरती 12 बजे स्टार्ट होती है, तो हम बालकनी में खड़े हुए थे, मैं और मेरी मम्मी। तो पूरे 12 बजे के करीब एक वाइट कलर की बटरफ्लाई आई, पूरे 12 बजे जब आरती स्टार्ट हो गई। और जब तक आरती चल रही थी वो बटरफ्लाई वहीं घूम रही थी। और मैं बहुत, मेरी आंखों में आंसू की, मेरे गुरुपा का मैसेज भी आया था, मेरे गुरुपा ने मुझे दर्शन दिए। ऐसा कभी नहीं हुआ कि बटरफ्लाई ऐसे कभी रात के टाइम दिखी हो। तो मैं बहुत ही ज़्यादा ब्लेस्ड हूँ, मेरे गुरुपा मेरे अंग संग है, मेरा सहारा है मेरे गुरुपा। बहुत अच्छा लगा मुझे। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा। मेरे गुरुपा मेरे बहुत सुनते हैं। मेरी मैया की तबीयत ख़राब हो गई थी अभी कुछ टाइम पहले, फीवर हो गया था, मैं उन्हें लेके गई अस्पताल, वहाँ भी मंत्र जाप करती रही। फिर दवाइयाँ जो थी मैंने गुरुजी के स्वरूप के आगे रखी, मैंने कहा गुरुपा इन दवाइयों को ब्लेस कर दो, मेरी मैया को ठीक कर दो। बस मेरी मैया 2 दिन के अंदर बिल्कुल ठीक हो गई, गुरुपा की कृपा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मेरे गुरुपा बहुत अच्छे हैं, बहुत जल्दी सुनते हैं गुरुपा मेरे। गुरुपा मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ, गुरुपा बहुत बहुत शुक्राना। जितना शुक्राना करूँ उतना कम है मेरे गुरुपा का। हर श्वास से शुक्राना, हर श्वास का शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख शुक्राना मेरे गुरुपा का, दिल से शुक्राना मेरे गुरुपा का। गुरुपा ऐसी हम सब पे अपनी गुरुपा अपनी संगत पे हमेशा कृपा बनाए रखना गुरुपा। बहुत प्यारे मेरे गुरुपा, लव you गुरुपा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, हर हर महादेव। मैं अपना सत्संग यहीं पे ही अपने सत्संग को विराम करना चाहूँगी।
गुरु जी के मंत्र जाप से ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, हर हर महादेव।
संगत जी, अब हम ये गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी। संगत जी, आज मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। गुरुपा मैं माफ़ी मांगती हूँ, मैं बहुत दिनों से अपने सत्संग शेयर नहीं कर पा रही हूँ। संगत जी कहते हैं कि जब तक हमारे गुरुपा नहीं चाहते कुछ नहीं हो सकता। कुछ कारण, कुछ रीज़न ऐसे रहे जिसकी वजह से मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर नहीं कर पा रही थी। पता नहीं क्या हुआ मुझे, रोज़ सोचती थी और सोच कर रह जाती थी, पर मेरा सत्संग शेयर नहीं हो पा रहा था। शायद गुरुजी की यही इच्छा थी। मैंने अपना लास्ट सत्संग जो शेयर किया था वो 31 अगस्त को किया था। इतना लंबा टाइम हो गया, उसके लिए मुझे माफ़ करें गुरुजी। आपने इस बीच मुझे इतने सारे सत्संग करवाए मेरे साथ कि मैं इकट्ठे हो गए, मैं बताऊंगी तो बताते बताते बहुत लंबा सत्संग हो जाएगा। आज मैं सिर्फ एक दिन का शुक्राना सत्संग शेयर करूंगी अपना। सबसे पहले मैं गुरु मंत्र बोलूँगी। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, लख लख वार शुक्राना मेरे गुरुपा। संगत जी, ये बात है उनतीस अगस्त की। उनतीस अगस्त की उनतीस अगस्त को मेरे बच्चे जिम कॉर्बेट के लिए घूमने के लिए स्कूल ट्रिप की तरफ से जा रहे थे। तो उससे पहले एक मैसेज, ये जो हमारे सत्संग मैसेज आते हैं, सत्संग मैसेज आया जिसमें लिखा था तेरे बच्चों पर एक्सीडेंट का खतरा है। संगत जी, मैं इतनी ज़्यादा डर गई, इतनी ज़्यादा डर गई। पहली बार मेरे दोनों बच्चे स्कूल ट्रिप के तरफ से इतनी दूर जिम कॉर्बेट नैनीताल जा रहे थे। अब उनके टिकट भी फाइनल हो चुके थे, सब चीज़ हो चुकी थी, तो मैं एंड मोमेंट पे उनको ये भी नहीं कह सकती थी कि हाँ आप मत जाओ, और मैं किसी को बता भी नहीं सकती थी क्योंकि मैं कहती तो शायद किसी के मन में वहम आ जाता। पर मैं वो सत्संग सत्संग का टॉपिक पढ़ के परेशान हो गई सिर्फ। बाकी तो मुझे उम्मीद थी कि मेरे गुरुजी मेरे साथ हैं, तो मेरे बच्चों को कुछ नहीं हुआ, क्योंकि ये बच्चे मेरे नहीं हैं, मेरे गुरु के बच्चे हैं। मैं भी अपने गुरु की हूँ और मेरे बच्चे भी मेरे गुरु के ही हैं। तो मुझे सिर्फ परेशानी इस चीज़ की हुई कि मैंने ऐसा सत्संग, ऐसा टॉपिक पढ़ा जिसे सुन करके मैं बहुत परेशान हो गई। संगत जी, मैं इतनी परेशान रही।
मैं बच्चों के जाने की तैयारी कर रही थी, पर मैं अंदर ही अंदर इतनी परेशान हो गई कि मैं बार बार गुरुजी से एक ही अरदास करती रही, गुरुजी बच्चे जा रहे हैं और मैं किसी से कह भी नहीं सकती हूँ, आपको इन्हें संभालना है। गुरुजी आप ही को देखना है, क्या करना है, कैसे करना है, मुझे कुछ भी नहीं पता। बच्चे जा रहे हैं, मैं इनको रोक नहीं सकती, पर आप इनके साथ जाएँगे, आप इनकी रक्षा करेंगे। मैं खाना बनाकर बच्चों के लिए पैक कर रही थी। सुबह चार बजे उठी, बच्चे साढ़े चार बजे घर से निकले, स्कूल से बस में गए, बस से फिर ये लोग वहाँ पहुँचे। मैं बच्चों से, स्कूल वालों ने, बहुत बड़ी बात कि स्कूल वालों ने फ़ोन ले जाने के लिए मना कर दिया था कि बच्चे फ़ोन नहीं लेके जाएँगे। ये और भी बड़ी परेशानी। एक तो मैं ये परेशान कि मैंने ऐसा सत्संग सुना, ऊपर से फिर कि बच्चों के पास फ़ोन भी नहीं, तो मैं इतनी परेशान कि मैं अब करूँ क्या। फिर भी मैंने अपने गुरुजी के भरोसे अपने बच्चे भेज दिए। मैंने दो दिन इस तरह से काटे, बस मैं ही जानती हूँ, दिन रात बस अपने गुरुजी के आगे हाथ जोड़कर, गुरुजी आप संभालना, गुरुजी आप संभालना, बस मुझे पता है मेरे गुरुजी हैं तो सब संभल जाएगा। मैंने अरदास की थी और साथ ही ये सोचा था जैसे ही बच्चे आएँगे मैं अपना सत्संग शेयर करूँगी, पर कुछ ऐसे सर्कमटेंसेस बन गए कि मैं सत्संग शेयर नहीं कर पाई। उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ गुरुजी, मुझे माफ़ करना, आपकी बेटी इतनी पागल है कि कुछ सोच ही नहीं पाती। कई बार तो मैं ये सोचती हूँ कि मैं बोलूँ किस तरह से, मुझे शुक्राना करना भी नहीं आता, मैं इतनी पागल हूँ गुरुजी, मुझे क्षमा कर दें आप। इस बीच जब वो एक तारीख को बच्चे वापस आए और सही सलामत वापस आए, मैंने दोनों हाथ जोड़कर अपने गुरुजी के आगे अरदास की कि गुरुजी आपने मेरे बच्चों को सही सलामत घर ला दिया, आपका लख लख वार शुक्राना, शुक्राना मेरे गुरु पा, किन शब्दों में करूँ आपका शुक्राना गुरुजी। मैंने वो सत्संग सुना था और पूरा सत्संग सुना था। वैसे मैंने सुना है जब हम सत्संग सुन लेते हैं तो हमारे ऊपर आने वाली विपदा भी हट जाती है, टल जाती है, वो सारे कष्ट कट जाते हैं। सत्संग सुनने से ही हमारे कष्ट कट जाते हैं। शुक्रिया, शुक्रिया मेरे गुरु पा, आपकी इतनी मेहरबानियों के लिए शुक्रिया। आपका लख लख वार शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना मेरे गुरु पा, आपने इतना कुछ दिया है, कहाँ तक मैं आपका शुक्राना करूँ। बस गुरुजी ऐसे ही मेरा हाथ थामे रखना। गुरुजी आप ही जानते हैं क्या सही है क्या गलत है, मुझे नहीं पता इस वक्त मेरे मुंह से क्या निकल रहा है क्या नहीं निकल रहा है। बस जो आप बुलवा रहे हैं मैं वो बोल पा रही हूँ, जो आप करवा रहे हैं मैं वो कर पा रही हूँ। गुरुजी मेरी नादानियों को क्षमा करें, मेरे बच्चों पे मेरे परिवार पर अपनी कृपा बनाए रखें। मेरे क्या गुरुजी, अब तो सब आप ही का है।
मेरे घर में अभी जल्दी में ही गुरुजी के चरण आ गए हैं। गुरुजी ने मुझे बड़े मंदिर भी बुलाया था, वो सत्संग में अगली बार शेयर करूँगी। इस वक्त मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी, गुरुजी आपकी कृपा, आपकी महिमा अपरंपार है। कोई भी आपकी कृपा का, आपकी महिमा का वर्णन नहीं कर सकता। आप किस तरह से, किस किस तरह से हम लोगों की रक्षा करते हैं, कहाँ किस तरह से हमें संभालते हैं, बस आप जानते हैं गुरुजी। आपका शुक्राना मेरे गुरु का, आपका लख लख शुक्राना। जय गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी संगत जी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी सारी संगत को जय गुरु जी जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर करते हैं उनको भी जय गुरु जी और मैं गुरु जी की बेटी अहमदाबाद से मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर कर रही हूँ। मेरी गुरुपा की कृपा के बारे में मैं बताना चाहती हूँ कि कितना कृपा करते हैं मेरे गुरुपा और कितना अपने बच्चों को अपने एकदम हाथों के ऊपर रखते हैं, अपने बच्चों को कोई कष्ट नहीं आने देते हैं। मैं गुरुपा के मंत्र जाप से स्टार्ट करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय, जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी ये मेरा शुक्राना सत्संग है। गुरुपा से जुड़े हुए मतलब मुझे तो मई मई 2024 से मैं जुड़ी हूँ गुरुपा से। तब से तो मेरे जीवन में बहुत सत्संग हुए, बहुत सत्संग हुआ है। ये मेरा मतलब हम लोग क्या नौ साल से गणपति जी का दर्शन करने जाते थे लाल बाग के राजा जो है वहाँ पर उनका। तो हम एक ही होटल में रुकते हैं, वो हमारा स्वामीनारायण का है, उसमें ही हम लोग रुकते हैं। तो उसके अलावा कहीं और नहीं जाते थे तो क्या हुआ कि यहाँ पर बारिश की वजह से, वेदर की वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था इनका एग्ज़ाम, मेरे बच्चों का एग्ज़ाम वगैरह पोस्टपोन हो गया था। तो हम लोग, हमें लगा कि अब शायद नहीं जा पाएँगे दर्शन करने। लेकिन मुझे बार बार ये आता था उसमें टेलीपैथी के ज़रिए मैसेज कि गणपति जी जिसको चाहते हैं उसको ज़रूर बुलाते हैं, वो जिनको चाहते हैं उनको दर्शन देते हैं। तो मैं मन में सोचती थी कि गणपति जी का आज कुछ हो जाए और हमें दर्शन मिल जाए, लेकिन मैंने उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि अब इनके एग्ज़ाम के तो डेट आ गए थे। तो ये हुआ कि इनका एग्ज़ाम का एग्ज़ाम ख़त्म हुए चौदह तारीख को, क्योंकि दो तीन एग्ज़ाम अगर इनके नहीं पोस्टपोन होते तो फिर मतलब गणपति जी का विसर्जन तक चला जाता उनका एग्ज़ाम। लेकिन क्या हुआ कि टीचर ने मतलब प्रिंसिपल मैम ने बोला कि ये दो तीन जो एग्ज़ाम है वो बाद में लेंगे जब सेकंड सेमेस्टर होगा उसमें। तो अब हमें टाइम मिल गया, फिर मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि आप देख लीजिए, फिर जल्दी फटाफट टिकट हो जाता है। तो उन्होंने होटल में बात किया वहाँ पे मुंबई में, तो उन्होंने बोला कि नहीं होटल में तो रूम सारे बुक हो गए हैं, पॉसिबल नहीं है। तो बोले लेकिन फिर भी आ जाओ। तो ये बोले कि मेरा हस्बैंड बोले कि नहीं नहीं देखते हैं, चलते हैं, कुछ नहीं मिलेगा तो डॉर्मेंट्री में रह लेंगे, कुछ नहीं मिलेगा तो कहीं भी रह लेंगे, लेकिन दर्शन करने तो ज़रूर जाएंगे। फिर ऐसा हुआ तो हम लोग मतलब मन में थोड़ा सा वो था कि फिर मैंने कहा अरे कोई बात नहीं, गुरुजी है ना, गुरुजी सब अच्छा करेंगे। मुझे शुरू से लेकर के ये था कि गुरुजी सब अच्छा करेंगे, गुरुजी सब मतलब वो कर देंगे, पॉसिबल कर देंगे।
रूम भी मिल जाएगा और हम अच्छे से दर्शन भी कर लेंगे। और इस बार की हमारी जिद थी कि नहीं, हमें चरण स्पर्श ही करना है, क्योंकि हर बार हम लोग जाते थे तो सिर्फ़ मुख दर्शन करके चले आते थे और उसमें भी दस बारह घंटे लगता था, लाइन में हम लोग लगे रहते थे। लेकिन इस बार ऐसा था कि चरण स्पर्श करना है। तो वहाँ के कुछ लोकल लोग थे, उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि इधर से लाइन है। तो फिर हम जाके लाइन में लगे और पूरा टाइम। और हाँ जब हम यहाँ से गए ना तो वो तो मैं बताना भूल गई, वहाँ पर हम होटल में गए तो वहाँ पर उन्होंने जो वहाँ पे हेड थे वो तो मना कर दिए होटल के मैनेजर, उन्होंने बोला कि नहीं यहाँ रूम नहीं है और डोरमेंट्री में आपको रुकना है तो रुक लो। तो मेरे बच्चे थोड़ा सा मुँह बनाने लगे, फिर मुझे भी कंफर्टेबल नहीं लग रहा था। फिर मैंने बोला कि गुरुजी प्लीज़ देख लीजिए ना, रूम एक अरेंज करवा दीजिए। तो फिर मैं मंत्र जाप करने लगी गुरुपा का और मैं अपने मन ही मन खूब वो कर रही थी कि गुरुजी प्लीज़ रूम का अरेंजमेंट करवा दीजिए। डोरमेंट्री भी ठीक है बट थोड़ा सा क्या होता है कि सामान वामान को लेकर के थोड़ा अवेयर रहना पड़ता है और अपना रूम रहता है तो भाई थोड़ा अलग ही वो होता है। तो मेरे हस्बैंड फिर दोबारा से गए पूछने कि सर भाई देख लो ना अगर मिल जाए तो। तो उन्होंने बोला कि ठीक है एक रूम है मैं आपको देता हूँ। फिर हम खूब खुश हो गए। मैंने तुरंत गुरु जी को मतलब शुक्रिया किया, बोला थैंक यू गुरु जी आपकी वजह से रूम मिला। और फिर हम गए जल्दी जल्दी फ्रेश व्रेश होकर चेंज वेंज करके कपड़े और फिर हम चले गए लाइन में लग गए। तीन बजे इवनिंग में लाइन में लगे थे और नाइट के तीन बजे हमारा नंबर आया था गुरु जी गणपति जी का चरण स्पर्श में। और तब से लेके तब तक हमने, मैंने मंत्र जाप करती रही तब से लेके तब तक कि गुरु जी बस आप हैं साथ में, प्लीज़ मेरा तबीयत ना खराब हो। मेरे को क्या बीपी की प्रॉब्लम है, थोड़ा बीपी लो हो जाता है और चक्कर आने लगता है। और ऊपर से पूरी रात की जगी थी मैं, मतलब यहाँ से अहमदाबाद से जाना था मुंबई तो पाँच बजे की ट्रेन थी, तो मैं सोची यार सो जाऊँगी तो फिर दिक्कत हो जाएगा और सडनली सब कुछ वो करना पड़ा, सब कुछ प्लानिंग हुआ, तो इसलिए पहले से प्रिपेयर नहीं थे हम, तो उसी रात सब कुछ रखना और वो करना, फिर उसके बाद से फिर हम लोग चले गए अपना वहाँ पे लाइन में लगे, फिर दर्शन किए। बच्चों को भी थोड़ा सा लास्ट में आकर के एक डेढ़ बजे के करीब में उनको थोड़ा सा डिस्टर्ब मतलब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होने लगा, कितना देर कितना देर। फिर मैं गणपति जी अरे प्लीज़ जल्दी से नंबर ला दीजिए गुरुजी, प्लीज़ थोड़ा सा और हिम्मत दीजिए, हम थोड़ी देर और खड़े रह लें। हमें तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बच्चों को थोड़ा सा वो हो रहा था, छोटे छोटे बच्चे हैं। तो उसके बाद से हम लोग गए, फिर अच्छे से दर्शन हुआ, बहुत अच्छे से दर्शन हुआ। गणपति जी को इतना नज़दीक से मैंने इतने जितनी बार मैं गई उतने जीवन में पहली बार मैं देखी इतना नज़दीक से अपने गणपति जी को। फिर उनका चरण स्पर्श करके दर्शन वर्शन करके फिर हम लोग वापस आए, फिर अपना रूम पे आए। फिर उसके बाद से चार बजे के रूम पे आते थे। फिर नेक्स्ट डे मतलब कोई प्लानिंग नहीं था, बस ऐसे ही नॉर्मल चलो घूमने चलते हैं, घूम लिया। फिर नेक्स्ट डे हमारा जाना था <clears throat> फेरी पे घूमने। बच्चों का थोड़ा वो था कि हमें जाना है, फेरी पे घूमना है। तो मेरे हस्बैंड ने बुक कराया था, फिर वहाँ भी हम गए, बहुत अच्छे से पूरा घूमे एम टू एम जो है उसमें क्रूज टाइप का है उसमें, फिर घूम उम लिए, फिर अच्छे से सब कुछ हो गया, फिर आए स्टेशन पर कुछ देर तक, फिर चार बजे हमारी ट्रेन थी, फिर हम वापस आ गए, बहुत अच्छे से ट्रेन की टिकट वगैरह सब मतलब सडनली सब कुछ बहुत अच्छा हो गया। हमें तो मतलब भरोसा नहीं था, क्योंकि जाते टाइम हमसे गलती हो गया था मेरे हस्बैंड से। कन्फ्यूज़न में वो चौदह तारीख की रात को मतलब तेरह की नाइट को ना बना करके वो मतलब पंद्रह की नाइट को बन गई थी टिकट। अब ये था कि अरे बाप रे, अब कैसे हो? तो फिर सडनली ये कहिए कि टिकट मिल गया और हम चले गए। वो क्या है, गणपति जी और गुरु जी को ऐसा था कि नहीं, इन्हें दर्शन कराना है, इन्हें बुलाना है। तो इनकी दया से, गुरु जी की दया से, गुरु जी की कृपा से हम गए वहाँ पे और ट्रेन में टिकट भी मिल गया और फिर दर्शन करके हम वहाँ भी गए। फिर यहाँ पर मतलब बहुत ही अच्छे से दर्शन हुआ, बहुत अच्छे से। मतलब इस बार का ट्रिप हमेशा याद रहेगा। मेरे गुरुपा मेरे साथ साथ थे, वहाँ पे हमेशा बटरफ्लाई के रूप में दिखते थे, तो कभी एंजल्स नंबर, मतलब बहुत बहुत गुरुपा एकदम साथ साथ थे मेरे। और मतलब मेरे सब, मेरे दोनों बच्चों के साथ, मेरे हस्बैंड के साथ, मतलब बहुत अच्छे से है। मुझे तो यही डर लग रहा था कि इतना हम लोग जगे हैं, रात में नींद नहीं पूरी हो, कहीं ऐसा ना हो तबीयत ख़राब हो जाए, लेकिन नहीं, गुरुजी ने सबको संभाल के रखा था। बस आकर घर आने के बाद से मेरे पैर में थोड़ी स्वेलिंग हो गई थी, तो उसमें थोड़ा दर्द हो रहा था, अदरवाइज सब सही था। वरना मेरा तो बीपी का प्रॉब्लम है, मैंने तो पहले ही बताया मेरे बीपी का प्रॉब्लम है, तो मैं तो ऐसे ही चक्कर खा के गिर जाती हूँ। लेकिन नहीं, गुरुजी ने सब एकदम इतना स्ट्रांग बना के रखा था मुझे, मेरे बच्चों को, मेरे हस्बैंड को। बस मेरे हस्बैंड को थोड़ा सा हरासमेंट की वजह से फीवर हो गया था, लेकिन फिर सही हो गया, बस एक गोली खाया और सही हो गया। तो गुरु पा की इतनी दया, इतनी कृपा है कि अब क्या बखान किया जाए। बहुत बहुत गुरु पा जिसके ऊपर हाथ रख देते हैं उसके सामने से परेशानियों को ऐसे निकालते हैं, ऐसे हटाते हैं परेशानियों को कि जैसे पता ही नहीं चलता कि ये परेशानी आई थी या कुछ उसमें कुछ था ऐसा कुछ कि जिससे हमें तकलीफ हो, ऐसा निकालते जाते हैं। बस गुरुपा की मेहर होनी चाहिए, गुरुपा की दया होनी चाहिए, कृपा होनी चाहिए। मेरे गुरुपा का मैं कोटि कोटि बार धन्यवाद करती हूँ। गुरुपा ने इतने अच्छे से हमें मुंबई ले गए, दर्शन कराया और वापस लेके आए इतने अच्छे से। आपका बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा, बहुत बहुत शुक्राना। नहीं तो हमने तो उम्मीद छोड़ दी थी। लास्ट में तो मेरे हस्बैंड इस ऑप्शन पे आ गए थे कि कोई नहीं, तुम लोग नहीं जा पाओगे तो मैं अकेले ही जाके दर्शन करके आऊँगा। लेकिन नहीं, मेरे गुरुपा ने सोचा कि नहीं, इनका मन है तो चलो भाई इनको भी भेजते हैं, वरना एग्ज़ाम, आधा एग्ज़ाम कौन पोस्टपोन कर देता है। लेकिन सब गुरुपा की कृपा से हुआ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत को जय गुरुजी। मेरे को सत्संग कहने में कुछ गलती हो गई हो तो मुझे संगत जी और गुरुजी आप लोग माफ़ कर दीजिएगा।
और मैं अगले सत्संग की तैयारी कर रही हूँ। और अंकल जी, आप जब हमारा सत्संग शेयर करते हैं, आपको गुरु जी खूब ब्लेसिंग दे और गणपति बप्पा भी आपको खूब खुश रखे, खूब अच्छे से रखें। लाल बाग के राजा सब पर कृपा करे, सारी संगत पे कृपा करे और गुरु जी भी सारी संगत पे कृपा करे। मेरे घर परिवार सब पर कृपा करिए गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अगले सत्संग की तैयारी करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना।
संगत जी, अब हम गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी Shivaay अंकल जी, Shivaay अंकल जी। मैं अपना सत्संग, शुक्राना सत्संग शुरू करना चाह रही हूँ। मैं पहले सत्संग करूँगी गुरु जी का, क्योंकि गुरु जी के मैसेज आ रहे हैं और मेरे पास सत्संग भी है। तो उसके बाद मैं अमृत वेला करूँगी। अंकल जी, सत्संग शुरू करने से पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, गुरु जी से ये प्रार्थना कर रही हूँ कि गुरु जी आप कहते हो कि शुक्राना कर, कुड़िए शुक्राना कर, तो संगत गुरु जी जो भी आप बुलवाओगे मेरे से मैं वही बोलूँगी। तो संगत जी, मैं आज सुबह, कल की बात है संगत जी, शाम की, तो मेरे ना मेरी लेग्स पे बहुत दर्द हो रही थी। तो जो मेरी नेबर्स है उस उससे मैंने ट्यूब मांगी, क्योंकि उनके भी पैरों में बहुत दर्द थी। तो वो कहते कि मैंने ये ट्यूब लगाई थी तो इससे मेरे को काफ़ी स्वेलिंग में फ़र्क पड़ा था। तो मैंने कहा चलो मैं भी देख लेती हूँ लगा के। तो वो संगत जी वो मैंने ट्यूब लगाई तो मुझे उससे थोड़ा फ़र्क पड़ा। तो फिर फ़र्क पड़ा तो मैंने कहा मैं मार्केट जाती हूँ तो मैं लेके आती हूँ। तो संगत जी मैं गुरुजी को लेके मार्केट चली गई, लेकिन मार्केट में वो ट्यूब नहीं मिली। तो वो अंकल कहते कि हम ना आपको कल मंगवा देंगे और आप कल इसी टाइम सात सात साढ़े सात बजे के करीब ले जाना। मैंने कहा ठीक है मैं आ जाऊंगी। तो संगत जी जब मैं घर आई तो मैंने, जब मैं घर आई तो मैं, बारिश वो हो रही थी तो पौड़ियाँ थोड़ी सी गिल्ली थी। तो संगत जी मैं हमेशा ही ऊपर से आवाज़ लगाती हूँ, कोई भी चीज़ किराएदार नहीं अपनी से, कुछ भी मैंने मांगना होता है तो मैं उनसे आवाज़ मारती हूँ। तो मैं उनको आवाज़ मार रही थी, आवाज़ मार रही थी, वो ऐसे लगा जैसे संगत जी किसी ने मेरा मेरे को पीछे से धक्का लगाया और मैं गिर गई। और संगत जी देखने वाली बात ये है कि इतनी ज़ोर से मैं गिरी और मेरे को उसी चो, उसी चोट पे, उसी लेग्स पे दोबारा लगी और कहीं नहीं लगी। और इतनी ज़ोर से मैं गिरी, मैं वहाँ ही बैठ गई, मेरे से उठा ना जाए, इतनी दर्द हुई मेरे को, बहुत ज़्यादा दर्द हुई। तो संगत जी मेरे घर वालों को कोई पता नहीं कि मैं गिरी हूँ या नहीं, क्योंकि अंकल जी ऊपर थे और घर में कोई नहीं था, मैं अकेली थी।
तो मैं अपने आप आज उधर काफ़ी टाइम बैठी रही सीढ़ियों पे। उसके बाद मैं उठ के जय गुरु जी जय गुरु जी करती मैं ऊपर आ गई। और संगत जी वो जो मेरे को दर्द थी, ऐसे जैसे लग रहा था जैसे मेरे यहाँ किसी ने सुइयाँ कोप दी हैं, बहुत दर्द हुई, बहुत ज़्यादा दर्द हुई। तो फिर संगत जी मैंने कहा, फिर मैंने अपनी इसको कहा, मैंने कहा चलो मैं बर्फ़ लगा देती हूँ, आइस पैक। आइस पैक निकाला फ्रिज में से, वो करा, उससे भी कोई फ़र्क ना पड़े। फिर मैंने मैंने कहा अब क्या करूँ, ट्यूब मंगवाई मैंने दोबारा, वो ट्यूब इतनी सारी मैंने लगाई, उस ट्यूब से कोई फ़र्क नहीं पड़े, जबकि वो ट्यूब मैंने जब पहले लगाई थी उससे मेरे को फ़र्क पड़ गया था, उससे भी फ़र्क ना पड़ा। फिर सवेरे सुबह उठ के संगत जी मेरे को पूरी रात नींद नहीं आई, तो मैं उठ के मैंने हल्दी वाला वो वो बनाया, हल्दी और वो तेल का जो पूड़ा बनाते हैं वो, वो मैंने बनाया और मैंने यहाँ पे उसको थोड़ा सा सकाई करके उसको अपने गोडे में बांध दिया। उससे थोड़ा सा हल्का सा रिलीफ पड़ा मुझे। फिर मैं लेट गई, लेटा भी नहीं जा रहा था संगत जी, लेटा भी नहीं जा रहा था। और गुरु जी को याद करी जाऊँ करी जाऊँ, गुरु जी मेरे साथ क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, मेरे को आज तीन चार महीने हो गए हैं, मेरा ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा, ना कोई दवाई काम कर रही है ना कुछ। बीच में संगत जी ठीक हो जाता, फिर दोबारा परेशानी हो जाती है मेरे को। उसके बाद फिर मैंने अपनी सिस्टर आंटी को फ़ोन किया, मैंने कहा, मैंने नहीं अंकल नीचे आए जब सुबह, तो मैंने उनको बोला मैं आज फिर गिर गई थी, तो वो भी हैरान हो गए कि ऐसा कैसे हो रहा कि बार बार तुम गिरी जा रही हो। मैंने कहा पता नहीं क्या हो रहा है भाई। तो फिर मैंने आंटी को फ़ोन किया, वो स्कूल में थे, मैंने कहा और तुम्हारे उधर जो मियाँ जी हैं मल्ले वाले, वो शायद मांस मूस ना फट गया हो तो वो देख देंगे, क्योंकि संगत जी वो ना घर में भी आ जाते हैं। तो वो कहते कि वो साढ़े आठ बजे आएंगे घर रात को, तो तुम, मैं उनको पूछ लूँगी और आप आ जाना। मैंने कहा ठीक है। मैं तो उधर जाने की प्लानिंग कर रही थी, तो उसके पहले ही आ, कोई बारह एक बजे मुझे फ़ोन आया, मेरी कस्टमर है वो, वो भी गुरु संगत है संगत जी, तो उनका फ़ोन आया, वो कहते कि दीदी आप ना आ सकते हो हमारे घर में? मैंने कहा हाँ जी आ सकती हूँ, क्या बात? कहते कि मतलब आप अपना ना गोडा किसी को दिखा लो, वो है हमारे जानकार हैं, तो आप आ जाओ। तो मैंने कहा जय गुरु जी, मैंने कहा गुरु जी का ही मैसेज, गुरु जी ने ही मुझे ये उनको कहा होएगा कि तुम इनको इधर बुलाओ, कहाँ बेचारी इतनी दूर जाएगी। तो मैंने कहा ओ, मैंने कहा ठीक है मैं आती हूँ। कहती, वो कहते कि आप ना रिक्शा करके आ जाओ। तो मैंने कहा इस टाइम रिक्शा कहाँ मिलेगा यहाँ पर, रिक्शा तो वैसे भी चंडीगढ़ में बहुत कम हो गया, और हमारी जगह जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ रिक्शे रुक्शे कम ही मिलते हैं। तो संगत जी फिर मैं अपने अंकल को बोला कि मैं ऐसे ऐसे आंटी का फ़ोन आया था, मैं जा आती हूँ, दिखा आती हूँ। कह रहे चलो ठीक है जाए आओ आप। तो मैं, मैंने, मैं ना फिर जाने लगी, जैसे ही मैं रोड पे पहुंची तो संगत जी रिक्शा जैसे कि मेरी वेट कर रहा, वहाँ से निकल रहा। और मैंने उसको आवाज़ लगाई, तो मैं उस पर मैंने कहा भैया यहाँ तक जाना, तो कहते हाँ जी चलो बैठो। तो मैं, उन्होंने मेरे को वहाँ पर छोड़ा और मैंने उसको बीस रुपये दे दिए, जबकि दस रुपये देते हैं तो मैंने बीस रुपये, मैंने कहा कोई बात नहीं आप रख लो बीस रुपये। फिर मैं वहाँ पर उतरी, वहाँ पर आगे वो आंटी खड़े थे तो उन्होंने मेरे को उतारा। मैं तो इतनी पेन हो रही थी मेरे को, उन्होंने उतारा तो कहते कि आपकी तो बड़ी प्रॉब्लम हो रखी है। मैंने कहा हाँ मैं गिर गई थी तो बहुत ज़्यादा पेन हो रही है मुझे। तो फिर वो अपने घर लेके गए, मैं उनके घर गई तो आगे गुरु जी का स्वरूप था, मैंने मत्था टेका गुरु जी के, शुक्राना करा गुरु जी का, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और फिर फिर वो अंकल जी जो मोहल्ले वाले थे जो देखते थे वो आ गए, तो उनको भी मैंने मत्था टेका, मैंने कहा जय गुरु जी, तो उन्होंने भी बोला जय गुरु जी। उसके बाद फिर वो थोड़ी देर बैठे रहे, उन, वो मेरे को निहारते रहे थोड़ी देर, उन्होंने मेरे को देखा और संगत जी मुझे ऐसा लगा जैसे गुरु जी का रूप आ गया उनमें, मुझे ऐसे लगा। तो मैंने, मैं अपने मन में सोच रही हूँ गुरु जी आप, आप ही हो, आप ही आए हो मेरी, मेरा देखने, टांग देखने आप ही आए हो, मैं अपने मन में यही सोची हूँ। फिर वो कहते कि चलो दिखा दो आप, मैंने दिखाया, मैंने अपना, तो उन्होंने फिर मेरा ट्रीटमेंट करा। वो कहते, फिर वो कहते कि आप ना बेड पकड़ के उठो, नीचे हो, नीचे हो जाओ, ऊपर हो जाओ। तो संगत जी मैंने उनको बोला ये नहीं हो पाएगा, मैं तो बैठ ही नहीं पाती, मैं तो कितने टाइम से मैं बैठ ही नहीं पा रही, मेरे को बहुत प्रॉब्लम, मेरे को बहुत दर्द होती है। तो नहीं कहते नहीं नहीं बैठना उठना पड़ेगा, ऐसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं आपको, आपको बैठना उठना पड़ेगा, आप क्यों नहीं बैठना बैठोगे, आप बैठोगे। तो मैंने, मैं संगत जी बैठूं फिर उठूं फिर बैठूं, पूरा कितने बैठ के पूरा नीचे बैठो, और इतनी चीखें निकले, मुझे बहुत दर्द हो संगत जी। और संगत जी एक ये बात है कि जो जो गुरुजी ने मेरे को कल मैसेज दिए थे सेम ही वो बात उन्होंने अंकल ने बोली। वो जो गुरुजी ने मेरे को बोला था वही गुरुजी ने रात को जो मैसेज किए थे कि पुत्र तू उठ के गोडे अपना नीचे बैठ और उठ, नीचे बैठ उठ, एड़ी अपनी नीचे लगा और उठ जा। तो सेम वो भी अंकल जी ने मुझे ऐसे बोला, तो मैंने कहा हो ना हो जी गुरुजी ही आए हैं। गुरुजी मैं, मैंने कहा गुरुजी आप ही हो, मैं उनको भी बोल रही थी, मैंने कहा आप गुरुजी के रूप में आए हो, क्योंकि मेरे गुरुजी ने जो जो मेरे को मैसेज दे रहे थे आप वही बोल रहे हो। तो वो कहते कि नाना तू तो बहुत होशियार बेटी है, तो तो बहुत प्यारी बेटी है, तो तो ऐसे ऐसे बोलने लगे वो, तो ये सब तो गुरुजी ही बोलते हैं मुझे। तो मैं उनको ना जान ना पहचान कुछ नहीं मैं जानती थी, बस उनके ज़रिए उन आंटी के ज़रिए ही मैं उनसे मिली थी। आजकल आज उनको पहली बार मिली थी। उन्होंने काफ़ी मेरे मेरा टांग मेरे में वो चुन्नी बांध के इतनी ज़ोर से कसा, बहुत दर्द हुई। फिर उन्होंने मेरे को कहा कि चलो अब जहाँ पर उनके घर में पाँच सात चक्कर करवाए, और कहते कि बहुत सारी बातें करी उन्होंने मेरे साथ। वो कहते कि तुम तो घोड़े की तरह भागोगी, ऐसा तो कुछ भी नहीं है अभी, बस कोई बात नहीं, थोड़ा मतलब कि उन्होंने ये बताया कि आपकी कोई नेगेटिविटी है, आपका ही कोई रिश्तेदार है जो आपके पीछे लगा हुआ है, वही है। तो संगत जी मैं तो सुन के हैरान हो गई कि यही चीज़ गुरुजी मेरे को बोलते हैं, यही चीज़ ये अंकल बोल रहे हैं, जबकि उनको क्या पता हमारे बारे में। तो देखने वाली बात ये है, सोचने वाली कि ये सारे, ये वहाँ पर उनके घर में मेरे Guruji Maharaj ही बैठे थे, वही बता रहे थे, क्योंकि वही मेरे को पहले ये बात बताते हैं, उसके बाद वो भी रिपीट करते हैं वही चीज़ सेम। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम बार शुक्राना गुरुजी। गुरुजी आप तो, गुरुजी आपका क्या मैं बोलूं, क्या बोलूं, मैं शुक्राना भी नहीं कर सकती आपका, मैं तो शुक्राना करती जाऊं करती जाऊं तो भी कम है। गुरुजी बहुत बहुत शुक्राने आपके, कोटि कोट शुक्राने आपके, दिन रात के शुक्राने हैं, बारंबार शुक्राना गुरुजी। आप मेरे अंग संग रहते हो, आप मेरे दर्द को देखते हो, आपको पता है आपकी बच्ची के साथ क्या हो रहा है गुरुजी, आपको सब पता, आप जाने जानो, आप महाशिव हो, महाकाल हो, मेरे शिव हो आप, मेरे दिल में रहते हो। और संगत जी वो अंकल जी, वो अंकल जी जी कहते हैं कि अ, मैंने अंकल जी को बोला कि कोई सेवा बताओ मेरे लायक, मैंने सोचा शायद पैसे वगैरह लेते होंगे करने के जैसे, तो वो कहते कि ना ना मेरे को आपके चरण चाहिए। मैंने कहा हाँ जी चरण, मैं हैरान, मैंने कहा मेरे चरण चाहिए, मैं कहा ले लो मेरे चरण, करते आप पे तो, अम, आप पे तो भगवान बसते हैं। वो कहते जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। वो कहते कि पुत्र बेटा जी आप पे तो भगवान बसते हैं। मैंने, मैं हैरान परेशान, मैंने कहा ये तो गुरु जी हैं, मेरे गुरु जी हैं वो तो, मैं तो ब-, परेशान हो गई वहाँ बैठी बैठी। मैंने कहा गुरु जी आप आए हो मेरे पास, आप आओ मेरे घर में भी आओ, चरण डालो, आप जरूर आओ, मैंने उनको बोला। तो वो हंसने लग गए, कहते कोई बात नहीं, आएंगे किसी दिन। मुझे इतना आया, मैं उन आंटी को बोल रही, मैंने कहा रेखा जी, मैंने कहा ये तो वही रिपीट कर रहे हैं बात जो गुरुजी मुझे बोलते हैं मैसेज के जरिए, जो गुरुजी ने मेरे को कहा था, ये सेम चीज़ें वही बोल रहे, एक भी बात झूठी नहीं है। जो भी गुरुजी ने मेरे को कहा मैसेज के जरिए वही ये बात बोल रहे हैं। तो वो, वो मेरे गुरुजी थे। जय जय गुरुजी, धन धन गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, मेरे प्यारे गुरुजी, मेरे सच्चे गुरुजी, मेरे अच्छे गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, सतनाम श्री वाहे गुरुजी, सतनाम श्री वाहे गुरुजी, सतनाम श्री वाहे गुरुजी, धन धन गुरुजी, धन धन गुरुजी, धन धन गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, मेरे प्यारे गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, मेरे अंग संग रहने वाले गुरुजी, अंग संग सहाय रहने वाले गुरुजी। गुरुजी मैं आपका बखान कभी नहीं कर पाऊंगी। गुरुजी आप सबका साथ देना, आप सबका सुनना, जो भी संगत कंफ्यूज है, जो भी संगत दर्द, दुख दर्द है, गुरु जी आप उन पे अपने हाथ रखना, उन पे अपनी कृपा बरसाना मेरे दाता, मेरे महाराज, मेरे गुरु जी, मेरे प्यारे गुरु जी। मैं सोचती हूँ संगत जी, अगर गुरु जी ना मिलते तो हम तो आज इस दुनिया में होते ही नहीं, क्योंकि गुरु जी भी ये कहते थे मेरे को कि पुत्र तेरे कोई रिश्तेदार है, वो ही तेरे पीछे लगे हुए हैं, वो नहीं चाहते कि तुम लोग जियो, वो ये चाहते हैं कि मरण क्रिया कराई हुई है मेरे पे, मेरे हस्बैंड पे वो अपना वंशीकरण कराया, उनको अपने वंश में करा हुआ, बच में करा हुआ है। बताओ संगत जी, मैं तो गुरुजी से ये कह रही थी, गुरुजी मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है। मेरी जब से शादी हुई ना संगत जी, तब तब से लेके मैं कभी किसी के बारे में गलत नहीं सोचा, मैं अपना ही सबको सोच, सबको, सब रिश्तेदार, मैं मायके वालों को कम और अपने ससुराल वालों को ज़्यादा दर्जा देती थी। मैंने कहा नहीं अब जो भी है यही है, लेकिन संगत जी मुझे नहीं पता कि मेरे पीठ पीछे ये कितनी छुरी चला रहे हैं। तो संगत जी मुझे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गुरुपा मेरे साथ है। मेरे गुरुपा कहते हैं कि जा उनको बोल दे, जो करना है कर लो, मेरे गुरु जी हैं मेरे साथ। संगत जी मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि बाज आ जाओ, मत करो ऐसा, किसी के साथ खिलवाड़ नहीं करना, अपनी फैमिली में मस्त रहो और हमें भी मस्त रहने दो, हमें भी जीने दो। हम अपना कमाते हैं, अपना खाते हैं। संगत जी यहाँ तक कि उन्होंने मेरा काम भी बंद करा रखा है। अंकल जी तो मेरे काम करते नहीं कुछ, वो रिटायर हो रखे हैं, उन्होंने जितना करना था कर लिया, लेकिन उन, उनका भी काम बंद करा दिया। तो अब मैं करती हूँ माड़ा मोटा, वो भी इन्होंने मेरा काम बता बंद करा दिया। तो मैं फिर भी संगत जी नहीं घबराती, मैं नमक के साथ फुल्का खाना पसंद करूँगी और इज्जत का खाऊंगी। मेरे गुरुजी है ना मेरे पास, वो सारा वो, वो जब है तो हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरे गुरुजी कहते हैं कि पुत्र तुझे डरने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं हूँ। और मेरे गुरुजी ये भी कहते हैं कि जहाँ भी जाती है मुझे साथ लेके जाया कर, क्योंकि अ, अ, साथ लेके जाया कर, मेरा जल प्रसाद लेके जाया कर, पकड़ स्वरूप लेके जाया कर। तो संगत जी ये सब कुछ मैं अपने साथ लेके जाती हूँ। मैं गुरु जी को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार मैं गुरु जी को बोलती हूँ, गुरु जी आ जाओ, चले चलें गुरु जी, आप मेरे साथ आओ गुरु जी, मैं अकेली हूँ गुरु जी, आ जाओ मेरे साथ, साथ जाना और साथ ही लेके आना, और अब आप मेरे अपना घर का भी ध्यान रखना गुरु जी। जय जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 गुरु जी। मैं आपका शुक्राना सत्संग कर रही हूँ, मेरा शुक्राना सत्संग एक्सेप्ट करना गुरु जी, आपके चरणों में आ जाएगा मेरा शुक्राना सत्संग। आप मेरे को कहते हो ना तेरी यही सेवा है तो शुक्राना कर दी जा, बस तेरा तू शुक्राना जितना कर, करती जाएगी उतना मेरे नज़दीक आती जाएगी, उतने तेरे कष्ट मिटते जाएंगे। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी आप मेरे बच्चों का बहुत ध्यान रखते हो, आपने मेरी अरदास भी कबूल करी है, उसके लिए भी बहुत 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 करोड़ों बार, लाखों बार, करोड़ों बार शुक्राना मेरे गुरुजी, आपका शुक्राना है, बहुत ज़्यादा शुक्राना गुरुजी। जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, ये सत्संग जो मैं मैंने करा है तो आप इसको आगे शेयर कर देना प्लीज़। और कोई भी अगर कहने सुनने में मेरी मेरे से कोई गलत अल्फाज निकल गए हों तो गुरुजी और संगत जी मुझे माफ़ कर देना प्लीज़। और अभी इसी के साथ मैं अपना ये सत्संग विराम लेती हूँ और गुरुजी का मंत्र जाप करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी, जिन जिन आंटी के पास आपने मुझे भेजा था, मुझे पता है कि आपने ही भेजा है मुझे, क्योंकि इतने टाइम से तो आपने कहीं मेरे को इनसे नहीं भेजा, इनके पास नहीं भेजा। तो ये गुरुजी आपने ही मुझे बुलाया है, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। और गुरुजी आपसे अरदास करती हूँ कि इन आंटी की इन आंटी का भी आप भला करना, इन आंटी पे भी कृपा करना, और जो अंकल जी आए थे उन पे भी अपना हाथ रखना गुरुजी, उन पे भी अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना। तो जय जय गुरुजी, धन धन गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, मेरे प्यारे गुरुजी। जय गुरुजी शिवाय अंकल जी। और गुरुजी शिवाय अंकल जी पे भी अपना अपनी कृपा बरसाते रहना, इनके बच्चों पे कृपा बरसाते रहना, क्योंकि ये भी बहुत अच्छा काम करते हैं और इस हमारा हम सब का शुक्राना सत्संग शेयर करते हैं, इसके लिए इनसे भी इन शिवाय अंकल जी आपका भी मैं शुक्राना करती हूँ। जय गुरु जी, जय संगत जी, जय जय गुरु जी।
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।